Hello everyone, welcome to my channel MummaBaby. आज की इस वीडियो में हम 18 टू 24 मंथ के baby का developmental milestone क्या होता है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। So baby according to W H O eighteen month के ओल्ड baby गर्ल का height 31 to 32 inch and weight 20 to 24 L B and baby boy का height 31 to 33 inch and weight 10 to 12 K जी होता है। अगर आपके baby का हाइट एंड वेट इसके अप्रॉक्स है तो आपके baby का डेवलपमेंट सही है। इस एज ग्रुप के बच्चे ऑलमोस्ट बहुत अच्छे से चलना सीख जाते हैं, दौड़ना सीख जाते हैं, वो अपने बॉडी को अच्छे से बैलेंस कर पाते हैं, वो स्टेयर्स पे चढ़ना उतरना सारी चीज़ों को अच्छे से मैनेज कर पाते हैं। इस एज ग्रुप के बच्चे बाहर जाना बहुत एंजॉय करते हैं, वो बॉल को किक करना, थ्रो करना, कैच करना, ये सारी Activities बहुत अच्छे से परफॉर्म कर पाते हैं। One more important thing is, जब भी आपका बच्चा खेले तो आप उस, उनको क्लैप करके एनकरेज करें। हम क्लैप करते हैं तो बच्चे और खुश होते हैं और वो उस Activities को परफॉर्म करने में वो अपना इंटरेस्ट दिखाते हैं। सो आप अपने बच्चों को एनकरेज करते रहें। इस एज में बा, बच्चे बाहर जाकर बहुत सारी चीज़ों को सीखते हैं, इसलिए इवनिंग टाइम उनके लिए बाहर जाना इज़ अ लर्निंग टाइम होता है। यहाँ पर अनवी ट्री को देख के एंजॉय कर रही है, तो बाहर जाने पे बच्चे tree, car, bird, aeroplane, sky जो भी देखते हैं उन चीज़ों को आइडेंटिफाई करते हैं और वो उन चीज़ों को सीखते हैं। इस एज में बच्चे म्यूज़िक, राइम्स, डांस करना, ये सारी चीज़ों को भी बहुत एंजॉय करते हैं। इस एज में बच्चों को बिल्डिंग ब्लॉक से खेलना भी अच्छा लगता है। इस एज ग्रुप के बच्चों को हमें डिफरेंट डिफरेंट काइंड के बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफर करना चाहिए। बिल्डिंग ब्लॉक से खेलने से उनका ब्रेन डेवलपमेंट होता है और साथ ही साथ वो कलर, साइज, शेप सीखते हैं। इस एज ग्रुप के बच्चे ऑलमोस्ट सारे कलर को आइडेंटिफाई करना सीख जाते हैं, लाइक ब्लैक, जो भी बेसिक कलर है, black, white, yellow, red, green, purple, वो सारे कलर्स को ईजिली आइडेंटिफाई कर पाते हैं। नेक्स्ट स्टेप इज़, जब भी आपका, जब आपका बच्चा सारे कलर को आइडेंटिफाई करना सीख जाए तो आप जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं उनको कलर वाइज अरेंज करने बोले, like yellow block, then green, then yellow, red, like this you you can ask your baby to arrange your building blocks. इस एज ग्रुप के बच्चे approx twenty to thirty words minimum easy word बोल पाते हैं। कुछ बच्चे स्लो बोलना स्टार्ट करते हैं, लेकिन अगर आपका बच्चा नहीं बोल रहा बट आप जो इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं वो बच्चा वो इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना चाहिए। जैसे आप उसको बोल रहे हैं come and sit here, so baby should listen it. So इस एज के बच्चे को इंस्ट्रक्शन फॉलो करना आना चाहिए। इस एज के बच्चे जो बेसिक एनिमल्स नेम होते हैं, एनिमल्स नेम, एनिमल्स का साउंड निकालना, body parts, A B C D, one two three, ये सारे जो बेसिक लर्निंग Activities होते हैं वो 18 टू 24 मंथ में बच्चे ऑलमोस्ट सीख जाते हैं। यहाँ पर अनवी को मैं इंस्ट्रक्शन दे रही हूँ, so she is following those instruction also.
और इस एज ग्रुप के बच्चों के साथ हमें हाइड एंड सीक गेम खेलना चाहिए, तो ये भी उनके लिए बहुत अच्छा एंगेजिंग एक्टिविटी होता है, जो कि बच्चों को मज़ा भी आता है यहाँ इस टाइम खेलने में। आप इस इस एज ग्रुप के बच्चों को क्रेयॉन्स और कलर ऑफ़र करें, वो कलर और से लिखना पढ़ना नहीं सीखेंगे बट वो होल्ड करना सीख जाएंगे। फिर टू ईयर बाद हम इस एक्टिविटी को और आगे कर सकते हैं। इस एज में बच्चे मोस्टली स्पून और हाथ से खाना सीख जाते हैं। अगर आपका बच्चा अभी हाथ से या स्पून से खाना नहीं सीखा है तो उनको फूड ऑफ़र करें और उनको बोलें वो खुद से खाएं, तो वो धीरे धीरे हाथ या स्पून से खाना सीख जाएंगे। इस एज ग्रुप में बच्चे फिज़िकल एक्टिविटी बहुत अच्छे से परफॉर्म कर पाते हैं और this activities are also important for their physical development. Exercise करना, प्ले करना, और इस टाइम में बच्चे अपने जो राइम्स देखते हैं उस एक्टिविटी को भी परफॉर्म करते हैं, like twinkle twinkle little star, wheels on the bus go round and round. जो भी आपके बच्चे फेवरेट राइम्स देखते हैं, डांस देखते हैं, तो वो सारा एक्टिविटी करके दिखाएंगे। If you ask stomp your feet, they will do jump, stomp. So these all are the activities they will easily perform during this age period. And one more thing, by 18 to 24 month बच्चों को अपने टॉयज़ का बहुत नॉलेज हो जाता है। उनका एक फेवरेट टॉय होता है, like it may be dog, soft toy, baby doll, anything जो आपके बच्चे जिसके साथ खेलना बहुत पसंद करते हैं। यहाँ पे अनवी का फेवरेट टॉय उसका ये baby है, तो और उसके साथ वो उसकी केयर करते हैं, like the way we love, care and take care of for our baby, the same way they take care for their favourite toy. So आप देखें आपके बच्चे का भी एक फेवरेट टॉय होगा जिनके साथ वो सारा एक्टिविटी करते हैं, तो इससे इसके साथ भी baby इंगेज रहते हैं खेलने में। ड्यूरिंग दिस पीरियड बच्चे एक अपना गेम डेवलप करते हैं जिनके साथ जिस गेम को खेलना उनको अच्छा लगता है। इस एज के बच्चे बहुत ही क्विक लर्नर होते हैं, जिस एक्टिविटी को बार बार देखते हैं वो जल्दी ही उसको कॉपी करते हैं। तो अगर आप इस एज में बच्चों को कुछ सिखाएंगे, डेली वो चीज़ करेंगे, तो वो बहुत जल्दी ही सीख लेंगे। यहाँ पर जैसे एक एक्टिविटी कुकिंग, वो डेली घर में अपने मम्मी को कुकिंग करते हुए देखते हैं अपने बच्चे, तो वो इस एक्टिविटी को भी बहुत जल्दी ही सीखते हैं। यहाँ पर अनवी वही एक्टिविटी कर रही है, कुकिंग कर रही है, अपने baby को फीड करा रही है। तो अगर आप अपने बच्चे को कुछ सिखाना चाहते हैं तो maximum two to three days अगर आप वो करेंगे तो नेक्स्ट डे बच्चे खुद ब खुद वो एक्टिविटी करना सीखेंगे। सो ये ये कुछ जनरल डेवलपमेंटल milestone थे 18 टू 24 मंथ के बच्चों के। तो I am sure आपके baby भी ऐसे कुछ एक्टिविटीज़ करते होंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो न्यू पेरेंट्स के साथ शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching this. Bye bye, take care.